हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. पांच ऐसे टिप्स जो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने लॉसेस को कंट्रोल कर सकते हैं, आप लॉस कम और प्रॉफिट ज़्यादा करेंगे। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो पर। इससे पहले अगर ये मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना एंड कमेंट करना। तो फर्स्ट पॉइंट है कि ट्रेडिंग जर्नल। ट्रेडिंग में हम लोग क्या गलतियां करते हैं, कहाँ पर गलत एंट्री लेते हैं, कहाँ पर किस तरह से हमारे इमोशंस काम करते हैं, साइकोलॉजी वहाँ पर किस तरह से काम करती है, इन चीज़ों के लिए हम लोगों को एक ट्रेडिंग जर्नल बनाना चाहिए जहाँ जिससे हमको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। बाद में जब हम लॉस भी जब भी करते हैं तो हम हम लोगों को रियलाइज़ नहीं होता है कि हम लोग क्या गलती किए थे। जब ट्रेडिंग जर्नल बनाएंगे तो वहाँ से हम लोगों की जो भी इमोशंस और जो गलतियाँ होती हैं वहाँ वो हम लोगों को पता चलती हैं कि हाँ हम आखिरकार क्या गलती कर रहे हैं। दूसरा है फ्यू स्टॉक्स। कम से कम आप स्टॉक सिलेक्शन करिए जिससे कि आप पर डे उन्हीं पर एनालिसिस करके जो भी वहाँ पर ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन हो रहा है, जो भी पैटर्न बन रहा है, चार्ट पैटर्न्स जो भी बन रहे हैं, तो आपको उन जब जब वो स्टॉक्स आप उनके प्राइस एक्शन को देखेंगे कि किस तरह से उनका प्राइस बिहेवियर किस तरह से काम कर रहा है, तो आपको उसमें एंट्री लेने में ज़्यादा आसानी होगी। आपको पता चलेगा कि हाँ जब आप महीने, डेढ़ महीने, दो महीने किसी एक से दो स्टॉक को रोज़ वॉच करते रहेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि हाँ यहाँ पर इतना, यहाँ से ब्रेकआउट हो सकता है या ब्रेकडाउन हो सकता है या इससे नीचे यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है। और थर्ड पॉइंट जो कि मेन है, प्लान योर ट्रेड। आपको आपको अपनी ट्रेड को प्लान करना चाहिए। पर डे जब मार्केट क्लोज होता है तब आपको जो भी ट्रेड अगले नेक्स्ट दिन लेनी है तो उसके लिए आपको प्लान करने करना पड़ेगा कि हाँ अगर यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो ये एंट्री रहेगी, और अगर यहाँ पर इस एरिया में रहता है कौन सा चार्ट पैटर्न बन रहा है। तो जब आप अपने प्लान बनाते जाएंगे किसी ट्रेड में, जब प्लान बनाते हैं ना तो क्योंकि ज़्यादा अच्छा वर्क करता है, तो अपने ट्रेड को प्लान करिए कि हाँ कहाँ पर हम लोगों को एंट्री लेनी है, कहाँ पर कब एग्जिट करना है। इसी से आपका रिस्क मैनेजमेंट भी बेहतर रहेगा, जिससे कि आप लॉस कम करेंगे और अगर प्रॉफिट होता है तो आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज होगा। And never entry any trade जहाँ पर कि आपको कंफर्मेशन नहीं मिल रहा है कि किस तरह से हम लोग एंट्री लें, यहाँ से हम लोगों को ब्रेकडाउन मिलेगा कि ब्रेकआउट मिलेगा, वहाँ पर कभी भी एंट्री मत लीजिए जहाँ पर आपको कन्फ्यूजन हो या आपकी माइंड साइकोलॉजी काम ना कर रही हो। जो फोर्थ है रिस्क पर ट्रेड, मीन्स आपको एक ट्रेड पर कितना रिस्क लेना है। आपका जितना भी अमाउंट है, जितनी भी कैपिटल कैपिटल से आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, उसका एक से दो ही परसेंट लॉस लेने के लिए तैयार रहिएगा। क्योंकि काफ़ी लोग होते हैं जिनको लॉस होता है जब, तो वो एक परसेंट, मतलब कि जब प्रॉफिट होता है तो वो एक परसेंट पर भी बुक कर लेते हैं, और जब लॉस होता है तो कैपिटल को वाइप आउट कर देते हैं। आपको कितना रिस्क लेना है एक ट्रेड पर, ये आप अपने प्लान के तौर पर उसे स्टॉप लॉस के तौर पर वहाँ पर रखिए। आपका जो रिस्क है एक से दो परसेंट, मैक्सिमम तीन परसेंट होना चाहिए, इससे ज़्यादा आपका रिस्क नहीं होना चाहिए। रिस्क पर रिस्क पर ट्रेड क्या होता है? रिस्क पर ट्रेड मीन्स आप ट्रेड ले रहे हैं तो उसमें कितना रिस्क ले रहे हैं, जितनी भी कैपिटल है उसका एक से तीन के बीच में ही रखिए, जहाँ तक हो सके दो परसेंट से ज़्यादा आप लॉस मत करिए, क्योंकि वहाँ से हम लोगों की जो साइकोलॉजी होती है वो अलग काम करने लगती है। लॉसेस देखते ही हम लोगों का माइंड डाइवर्ट हो जाता है। नेक्स्ट फोर्थ मैं बताने जा रहा हूँ आपको, ये मास्टर सेटअप। आप अपना सेटअप बनाइए कि ब्रेकआउट पर, ब्रेकडाउन पर या पुल बैक पर कहाँ पर आपको ट्रेड लेना है। आप अपनी स्ट्रेटजी देखिए, किस स्ट्रेटजी पर कब हम लोगों को ट्रेड लेना है, कहाँ पर एम ए सी डी काम कर रहा है, कहाँ पर कहाँ पर आर एस आई काम कर रहा है। तो इसी तरह से जब आप अपने जब ट्रेडिंग को मास्टर मीन्स इसी तरह जब आप अपने सेटअप को मास्टर करेंगे तो आपको आपके जो लॉस हैं वो कम होंगे और जो प्रॉफिट हैं वो मैक्सिमाइज़ होंगे। तो मैं यही चाहता हूँ कि आपका प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ हो, इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी ज़्यादा जो बिगिनर्स ट्रेडर होते हैं वो इसीलिए लॉस करते हैं कि वो जो ट्रेडिंग जर्नल है वो कंप्लीट नहीं करते, मीन्स बनाते नहीं हैं, बस वो आते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंस्टाग्राम रील्स और यूट्यूब शॉर्ट्स पर काफ़ी ज़्यादा यही वायरल हो रहा है कि ट्रेडिंग में इतना पैसा बन रहा है, लॉसेस कोई नहीं दिखाता है। बट आप जहाँ तक है आप लॉसेस को देखिए, ढूंढिए कि लॉस क्यों होता है ट्रेडर्स को, क्या गलतियाँ करते हैं, क्या क्या ट्रेडिंग के लिए क्या क्या सीखना चाहिए। तो इन सारी चीज़ों को जब तक आप सीखेंगे नहीं और तब तक आप प्रॉफिट नहीं कर सकते। ये कुछ पॉइंट जो मैंने बताए हैं, इससे आपको हेल्प मिल सकती है कि आपका जो लॉस होता है वो कम से कम रहे, और जब जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक प्रॉफिट नहीं करेंगे। क्योंकि तो ये मेरा आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करिएगा, एंड नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी मिलेगा जो काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। तो अगर अच्छा लगा हो मेरा वीडियो तो ज़रूर कमेंट करें आप, और आपका कमेंट मैं पिन बॉक्स में ज़रूर डालूँगा। Thank you so much.